रात के बारा बच चुके थे, बाहर जोरों से ठंडी हवा और बर्फ गिर रही थी, दोनों अपने रजाई में दुवक कर आराम ही कर रहे थे कि अचानक उनको लगा कि किसी ने उनके घर का दरवाजा खट खटाया है विना एक वीमा कमपनी में काम करते हैं, उनकी कमपनी उनको एक जगा से दूसरे जगा ग्राहक से मिलने के लिए भेशती रहती है जिसके कारण वो अपना घर एक ठीकाने पर नहीं रख सकते थे इस बार उनको नेपाल के छोटे से पहाड़ी इलाके में जाना था, करीब एक महिने के लिए इसलिए इस बार उन्होंने अपनी पत्नी को भी साथ ले लिया परिवार में सिर्फ वो और उनकी पत्नी ही रहती थी विने और उनकी पत्नी दोनों नेपाल के लिए निकल पड़े वैसे भी ठंड का मौसम था और नेपाल में उपर से बहुत तेज बर्फ भी पड़ रही थी वो लोग अपने घर पहुँच चुके थे अपने घर तक पहुचने के लिए उनको बहुत संघर्स करना पड़ा क्योंकि घर छोटी से गाउं में एक पहाडी इलाके में था जिसकी वज़े से दोनों बहुत ठक चुके थे रात के बारा बच चुके थे जहां वो रह रह रहे थे वहाँ दूसरे घर एक दूसरों से बहुत दूर दूर से बाहर जोरों से ठंडी हवा और बर्फ गिर रही थी दोनों अपने रजाई में दुबाक कर अराम ही कर रहे थे कि अचानक उनको लगा कि किसी ने उनके घर का दरवाजा खटखटाया है फिर उन्होंने सोचा कि क्या पता तेज हवा चलने की बज़ा से ऐसा हो रहा हो इसलिए उन्होंने इस बात को अंदेखा कर दिया अगली सुबह विनैज इस काम के लिए आया था उसके लिए वो निकल पड़ा उसकी पतनी घर में अकेली ही थी उसको समझ नहीं आ रहा था कि वो घर में बैठे वक्त कैसे बिताए उसने सोचा कि चलो क्यों ना बाहर जाकर कुछ देखी लिया जा बाहर ठंड तो थी पर हवा नहीं चल रही थी इसलिए उसने अपना स्वेटर पहना और बाहर निकलने को तयार हो गई जैसे ही उसने अपना घर का गेट खोला वैसे ही देखती है कि घर के पास बने एक खंबे के पीछे एक छोटा सा बच्चा खड़ा है जो उसको चुपके चुपके देख रहा है विना की पत्नी ने उसको अपनी योर बुलाया पर वो आया नहीं और वहां से भाग गया अगले दिन भी कुछ ऐसा ही हुआ वो लड़का उसको फिर से घूरे जा रहा था इस बार उसकी पत्नी ने उस बच्चे को पकड़ लिया और पूछा कि तुम यहां क्या कर रहे हो उस बच्चे ने कुछ नहीं बोला और नहीं कुछ बताया विना की पत्नी ने उससे उसके घर के बारे में पूछा तब भी वो कुछ नहीं बोला आखिर में उसका नाम पूछने पर उसने अपनी धीमी सी आवाज में अपना सूर बताया और फिर वहां से भाग गया उसको उसका वेभार कुछ समझ नहीं आया ये सिलसिला ऐसा ही चलता रहा वो बच्चा रोज उसको खंबे के पिछे से निहारता रहता था उस दिन रवीवार की रात थी दोनों घर में अंगेठी के सामने आग ताप रहे थे क्योंकि बाहर की हालत बहुत खराब थी इतनी खराब कि कोई थोड़ी देर के लिए भी बाहर निकल जाय तो उसकी जान चली जाय अचानक फिर किसी ने दरवाजा खट खटाया उन दोनों को फिर से लगा कि सायद हवा की वज़े से ऐसा हो रहा हो तभी फिर से किसी ने दरवाजा खट खटाया इस पर खट खटाने की आवाज साफ आ रही थी ये आवाज सुनकर दोनों डर गए क्योंकि इतनी रात को वो भी जान ले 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 वाली ठंड में आखिर कौन हो सकता है दोनों के वल एक दूसरे का मूँ देख रहे थे अचानक दरवाजे के बाहर से धीरे धीरे रोने की आवाज आने लगी तभी विनय ने जोर से आवाज में बोला कौन है बाहर कुछ देड़ तक आवाज तो नहीं आई पर बाद में एक धीमी सी आवाज आई दरवाजा खोलो ठंड बहुत है ये आवाज किसी छोटे से बच्चे की थी तभी विनय की पत्नी को ये आवाज जानी पहचानी लगी उसने कहा कि ये तो वही बच्चे की आवाज है जो रोज घर के बाहर खड़ा रहता है विनय की पत्नी ने कहा कि हमें उसे अंदर लाना चाहिए वो भागते हुए अभी दरवाजे के पास जाही रही थी कि अचानक उनके घर के फोन की घंटी बजी फोन एक पडोस में रहने वाली औरत का था जिससे आज ही विनय की पत्नी मिलकर आई थी विनय की पत्नी ने फोन उठाया वहाँ से उस औरत की आवाज आई हेलो जी मैं आपको एक बात तो बताना भूली गई थी कि अगर आपके घर के बाहर कोई भी दर्वाजा खटटा है तो उसको मत खोलना विनय की पत्नी ने कहा की अभी मेरे घर के बाहर एक बच्चे की आवाज आ रही है जो दर्वाजा खोलने को कह रहा है तभी उस औरत ने कहा की नहीं आप बिलकुल मत खोलना वो असल में एक आत्मा है यहाँ जब जब तेज आंधी और ठंड पड़ती है वो तब तब सब के घर के बाहर जाता है और दरवाजा खोलने को कहता है वो ठंड का बहाना बनाता है और दरवाजा खुलवाने की कोशिस करता है अगर कोई गलती से भी दरवाजा खोल देता है तो वो अगले दिन बर्फ में दबा हुआ मिलता है यह सुनते ही जैसे उनके पैरों से जमीन ही खिसक गई वो सोचने लगी कि जो बाहर दरवाजा खटकिता रहा है वो असल में एक आत्मा है उन्होंने दरवाजा नहीं खोला अगले दिन ही वो दोनों भाग कर पडोसी के पास गए और पूरे मामले के बारे में पूछा उस औरत ने बताया कि इस गाउं में एक परिवार रहता था पहार तूटने की वज़े से उस परिवार का विनास हो गया बस एक बच्चा बच गया वो दूसरों के घर जा जाकर खाना मांगता एक दिन बहुत जोरों से बर्फ की आंधी आ पड़ी थी वो दूसरों के घर के बाहर दरवाजा खटकेटा कर घर के अंदर आने को गुहार लगा रहा था पर किसी ने भी उसकी गुहार नहीं सुनी हंड की वज़ा से सब अपने घरों में दुखके हुए थे कल सुबा होने पर उस बच्चे की लास बर्फ में अकड़ी हुई मिली आज भी कभी भी जोरों से बर्फ की आंधी आती है तो उसकी आत्मा सब के घर के पास आती है और गुहार लगाती है यह सब सुन कर दोनों हैरान रहगया लेकिन वहां एक महेने जब तक रहे तब तक 3-4 बार उन के साथ ऐसा ही हुआ लेकिन विनय का काम खत्म हो जाने पर वो वहां से चले गए पर विन्य की पत्नी के दिमाग में एक रहस से हमेशा बना रहा कि उस घटना के बाद जो बच्चा उसे रोज घर के बार दिखता था वो फिर कभी नहीं दिखा तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और अगर आगे भी ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल 5-Minute Knowledge को सब्सक्राइब करें मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए Have a nice day